असलाम लेकूम, वेलकम टू माई होम, ये मेरा छोड़ा सा नियो घर है, हम अभी अभी यहाँ शिफ्ट हुए हैं, इससे पहले हम लोग रिंट पे रहते थे, यहाँ की हर चीज हमारी एस्पेक्टेशन से बढ़ कर है, इस घर की कुछ एक्साइटिंग चीज़े जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करने का दिल है, तो चलिए शुरू करते हैं किचिन से, तो यहाँ पे है ये मेरा breakfast table, और इसके अंदर रखा हुआ है washer machine, इसमें best thing ये है, कि washer machine का अपना separate एक जगह है, जो मुझे काफी अच्छा लगता है, कि washer machine अलग से कोई भी जगह capture नहीं कर बलके ये kitchen इस तरह से design किया हुआ है, कि हर चीज की अपनी अपनी जगह है, same washer machine के बगल में है हमारा dishwasher, dishwasher का होना ही मेरे लिए काफी खुशी की बात है, क्योंकि मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे पास dishwasher होगा, और ये भी breakfast table के नीचे set किया हुआ है, जिससे extra space ये machine capture नही और इसके अंदर जाने से मुझे kitchen slab को खाली और clean रखने में काफी हल्प मिल जाते है, क्योंकि मेरा जो oven है, वो भी extra space capture नहीं कर रहा है, वो भी अपनी जगह पे set है, अब जो मुझे आपको दिखाना है, वो है ये catlary holder, इस पे मैं easy access वाली चीज़े रखती हूँ, ये interesting इस इस लिए है क्योंकि इसको install करने के लिए drill करने की जरूरत नहीं होती है, ये smooth flat wall पे easily stick हो जाता है, इस लिए ऐसा मैंने कुछ और wall holder लिया है, जो मैंने अलग-अलग purpose के लिए stick किया हूआ है, चली वो मैं आपको दिखाते हूँ, तो यहाँ पे है ये toilet paper holder with mobile stand, जो मैंने वे bathroom self और shop holder चिपका दिया है, अब जो मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, ये area मेरे लिए, ओफ मैं क्या बताओ, सुकून वाला है, क्योंकि मेरे सारे cleaning tools यहाँ पे organized रहते हैं, सबसे जादा tension घर में अगर किसी चीज़ की होती है, तो वह है जारो, पोचा, ये सब बस इदर जारे गेड़ एकदम free slim trim हो गया है, इसलिए मैंने पहले ही कहा था, ये area है सुकून वाला, तो ये थे कुछ मेरे घर की interesting things जो मुझे आपके साथ share करने का बड़ा दिल था, तो इस वीडियो को करते हैं, यहाँ पे end, मेरे इस सफर में मेरे साथ चलने के लिए मुझे follow कर ल